ओम नमस शुवाए मकर संक्रान्ती के सुभा उसर पर आप सभी को धेर सारी सुभामना है इस वर्ष सूर्य देव धनू राशी से मकर राशी में 14 जन्वरी को साम 7 बज़कर 52 मिनट पर प्रवेश किये हैं इसलिए संक्रान्ती का पुन्यकार, दान, जब और हवन इत्यादी 15 तारीख को सुर्योदय से करना चाहिए इस संक्रान्ती में तील, गुड और खिचड़ी इत्यादी का दान करना और सेवन करना लावदायक माना जाता है और आज से ही प्रत्यक्षुव कारे का प्रारंव भी हो जाता है जिसमें वैवाही कारेकरम और हर प्रकार के संसकार इत्यादी शामिल होते हैं आज के दान का महत्व सामान दिनों की अपेच्छा कई गुणा जादा होता है इसलिए आज गुड तील, उड़द, इत्यादी के अलावा साथ अनाज का दान भी करना चाहिए जिससे कुंडली में बन रहे, अनिष्ट से सांती मिलती है और बिखन बाधाये समाप्त होती है आईए अब दैमिक राशिफल की चर्चा करते हैं पॉस मास सुपिपर्ष मंगरवार नौमी तिथी पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा अश्विनी नक्षतर में आज भी दोपार एक बचकर पचपन मिनर तक चलते रहेंगे तरपस्चात भरणी नक्षतर में प्रवेश कर जाएंगे जिसके नक्षत रस्वामी सुक्रदेव है आज के जन में जातक सुंदर अच्छे विचारों वाले अपने वचन को पूरा करने वाले होते हैं द्रिठ प्रतिग्य, बुद्धिमान, धन और एश्वारे से युद्ध होते हैं ऐसे जातक पेरणा दायक बिरोधियों को नीचा दिखाने वाले, सत्रूओं पर बीजय पाने वाले और अचानक आकरमन की योजना में प्रवीन होते हैं धार्मिक कारियों में रूची रखने वाले, यदि किसी प्रकार के नशे के सिकार नहीं हुए, तो अपने अंतिमुद्देश को प्राप्त करने में समर्थ होते हैं ऐसे जातक उन्नती सील और उच्चा भिलासी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा दर्शा ठीक रही, मंगल और सुक्र की स्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज भी मेश रासी में ही चलते रहेंगे जिसके रासी स्वामी मंगल देवने आज भी चंद्रमा पर राहू की नवम द्रिष्टी काइम रहेगी, मगर नक्षत्र आधे दिन केतु का और तत्पस्चात सुक्र का होगा जिससे भावनात्मक संवेदन सीलता बढ़ी रहेगी, संबन्धों में मधूरता काइम होगी रचनात्मक क्रिया सिलता बल देगी, रुके हुए काम संपन होगे, मगर अधिकारियों का सहयोग और सकारात्मक फ्यरना में उतार चड़ावाता रहेगा मौसम संबन्धी जटिलताओं से सावधानी अपेक्षित है, आज संक्रान्ती है, इसलिए आज के दिन किसी को रिण या कर्ज नहीं देना चाहिए आज के दिन दिया गया पैसा जल्दी वापस नहीं मिल पाता है, और हर तरह की अर्चने पैसा वापसी को लेकर आ सकती है साथ ही आज का राहुकाल दोपार तीन बजे से साड़े चार बजे तक लगा रहेगा, इस दौरान किसी नए काम की शिरुवात ना करें, अन्यथा कारे बाधित हो सकते हैं मेश राशी के जात्मों के लिए आज का दिन चंचल प्रविक्ति के साथ ही चलता रहेगा, मगर कारे च्छेति के प्रती जुनूनी मानसिक्ता के लिए प्रेरित करेगा भावनात्मक रिष्टों का विकास होगा और स्वयम में उर्जावान महसूस करेंगे साजेदारी के कामों में रुची बढ़ेगी और नई कार्वियो जिनाय लाँदायक रहेंगी मगर मा के स्वास्त की चिंता के साथ ही यार्थिक पक्ष से भी थोड़ी चिंता महसूस होगी संतान संबंधी मामलों में आत्मिश्वास बढ़ेगा और रचनात्मक कारियों में बिद्धी होगी उन्नती के अवसर मिलेंगे, साजेदारी लावदायक रहेगी, बिद्ध्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा होगा सिक्षा प्रतियोगिता में सफवलता मिलेगी और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनफूल जाएगा ब्रिश राशी के जात्कों के लिए नीजी निवेश की संबावना बनती है और साजेदारी के काम संबंध होंगे नई का दिन अर्योजनाओं में आथिक निवेश संबावित है और कारेचेद के विस्तार का मोका मिलेगा संबंधित मामलों में यात्रा या प्रवास का योग बनता है खर्च और आवस्यक संसाधनों के मुर्दों पर सतर्गता रखनी चाहिए हलाक की रचनात्मक सकरियता बनी रहेगी और आथिक पक्ष मजबूत रहेगा पारिवारिक रिष्टों में दबाव महसूस होगा और बीरोष की संबावना बनती है बिद्याथ्यों को सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिल सकती है प्रयास जारी रखें और वयवाहिक मामले अनकूल रहेंगे साथ ही स्वास संबन्धी आवस्टक सावधानी बनाए रखें मित्वन राशी वाले जात्कों के लिए कारेच चल्थ की सकरियता में ब्रिध्धी होगी बुजुर्गों से लाव और साजेदारी बनी रहेगी मगर ठोस और महत्पुन देने सावधानी पुर्वक समुछ सोच समझ कर लेने चाहिए स्वास संबन्धी मामलों में रख्ट विकार और तचा से संबन्धित संक्रमर होने का अंदेशा भी बनता है मिध्यातियों के लिए आज का दिन सफल्दा दयक होगा परियास जारी रखें और वैवाइक मामले पलिभूत होंगे करकराशी के जात्मों के लिए आज का दिन सुकून और संतुष्टी वाला महसूस होगा कारेचेतर में ब्यास्तता के साथ उत्साहजनक इस्थिति बनी रहेगी और सफल्ता हासिल करेंगे नई कार्योजनाओं में सासन सत्ता बाधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा आथिक लाव की इस्थिति अच्छी रहेगी निजी निवेश, भूमी वाहन या प्रापरटी संबन्धी मामलों में आज का दिन सास देगा बीरोधी पक्स से लाव की उम्मीद भी बनती है साथ ही रुका हुआ पैसा भी मिल सकता है संतान संबन्धी चिंता कुछ बिशियों को लेकर हो सकती है मगर रास्ते भी मिलते जाएंगे विध्याथियों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा सिक्छा प्रत्योगिता में सही योग जारी रहेगा और वयवाहिक मामलों के तस्ताओ अनुकूल रहेंगे सिंग राशी के जात्कों के लिए कारेश शित्र में विकास होगा और सम्बंदित मामलों में रुके हुए कारेश संपन्ध होंगे विभागी अधिकानियों का सहयोग काइम रहेगा और कारी वजनाओं के लिए गचनापनों प्रयास साथक होंगे आथिक लावमन मुताबिक मिलता रहेगा धार्मिक भावना बलवती होगी अब तक जो कारी ठीक ढंग से नहीं चल पा रहे थे या जिन के लिए साथक पहल नहीं हो पा रही थी वो सारे काम भी अब संबन होने लगेंगे और आपके प्रयासों से रुखते हुए मामले भी सुलग सकते हैं विद्याथियों के लिए आज का दिन सामाने होगा अध्यान अध्यापन में सफलता संभावित है और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अलगूल रहेगा कन्यारास के जातक स्वास्त वा उर्जावान बने रहेंगे आपके प्रयासों को गती मिलेगी आर्थिक लाव की स्थिती मन मुताविक बनी रहेगी कारेश्यत की निरंतरता और नई कागियोजनाओं के लिए मित्र वसागे संभंधियों से भी सही ओग मिलता रहेगा साजेदारी के कामों में लाव संभाव है मगर अचानक यात्रा या प्रवास की स्थिती का संकेत मिलता है नीजी संभंधों में तनाव वा तर्क वितर्की स्थिती के साथ ही दोसा रोपन की संभावना भी बनती है अपनी वाणी पर सहियम रखें संतान संभंधी रुकावटें खत्म होंगी और विद्यातियों के लिए आज का दिन सामान्य होगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें और वाहन चलाने में सावधानी बनाए रखें तुला राशिके जात्मों के लिए आज का समय उन्नती कारक होगा शारिलिक वा मानसिक रूप से उर्जावान महसूस करेंगे और अचनात्मों प्रयासों में उचित दिशाने वेश और सकारात्मों पेरना मिलती रहेगी मगर कारे छेतर में सावधानी आवस्चक है कुछ मामलों में वाजविवाद वा मानसिक ध्रम के साथ खर्च भी संभावित है वाणी पर सहियम रखें आठिक लावमन मुताविक मिलता रहेगा और साजेदारी के प्रस्ताव लावदायक रहेंगे नीजी निवेश की योजनाय भविस्ट के लिए लावकारी होंगी विद्याथियों को सिक्षा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी और वयवाहिक प्रयास भलिभूत होंगे ब्रिश्चिक रासी के जातक स्वास संबंधी सुधार महसूस करेंगे मगर मन में नकारात्मक विचारों के उष्णिकांदेशा बनता है चंद्रमा छठने भाव में चल रहे हैं और बिरोधियों से भी लाब संबव है इस दियाथियों को सिख्षा प्रयोगता में सफलता मिल सकती है प्रयास जारी रखे और नकारात्मक विचारों वाले बत्तियों से दूरी बनाता रखे धनु रासिवाले जात्रों के आप मिश्वास में कमी के साथ मानसिक अवस्था प्रभावित रहेगी कारेच्छत की सक्रियता में कमी संभावित है पहल करने की प्रभृति प्रभावित होगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे प्रसासनिक सहीयोग जारी रहेगा साजेदारी में लाव मिलेगा कार्योजनाई या थावर्थ चलती रहेंगी नई कार्योजनाउं में दोसा रोपड की संभावना बनती है मगर आर्थिक वक्ष अनकूल रहेगा और स्वा संबंधी सावधानी रखनी चाहिए मिध्याथियों को सिक्षा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी और उचित मारे बैसन की पेरणा बनी रहेगी मकर राशिके जात्मों के आत्म दिश्वास में दिध्धी होगी वाणी में जोशीला, अंदाज और राचनात्मक प्रयासों को बल मिलेगा अधिकारियों का सहयोग और सरकारी कामकाज में सफलता की उमीद दोनती है नई कार्डियों जनाओं में आपका उत्साह और इडिच्छा सक्ती लाव दिलाएगी नीजी और घरेलू संसाधनों में व्रिधी होगी और आठिक लाव बना रहेगा साजेदारी सफल रहेगी रूके हुए काम पूरे होंगे विध्याथी अध्यान अध्यापन में प्रियास जारी रखें नीजी संबन प्रगाण होंगे वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा और स्वास संबन दियावसक सावधानी बनाए रखें कुम राशिवाले जात्कों के लिए आज का दिन हर छेत्र से अनुकूलता लिए बना रहेगा पराकरम बढ़ा रहेगा प्रयासों में रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी नई कारियो जनाओं में आठिक लाफ की मनोगृत्ति बनेगी हलाकि कारेश्यत्र में शासन सता वाधिकारियों का सहयोग भी मिलता रहेगा साजय दारी के कामों में लाफ संबावए और सम्मंधित कामों में प्रतियोगी भावनाब बनी रहेगी पतनी की सलाह लाव दायक सिद्ध होगी कुछ रुके हुए काम संपन होगे और स्वाज संबंधी जटिलताओं में कमी आएगी विध्यात्यों के लिए आज का समय सफलता दायक सिद्ध होगा मीन राशी के जात्मों के लिए धन संबंधी मामलों में सुधार की प्रवरीती बिक्सित होगी रचनात्माग प्रयास और दिछा सकती साहदेंगे और नई कावी वजनाएं लागू हो सकती है रुका हुआ धन भी मिल सकता है मन की ब्यगरता और नकारात्मक बिचारों को दूर रखे साथिक साथ कारी वजनाओं में जल्दबाजी और आठिक रुकसर जोखिम वाले कामों में सावधानी अपेच्छित है मगर विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सक्षा प्रतियोगता में सफलता की संभावना बनती है प्रयास जारी रखे और वहां सावधानी से चलाएं आज के लिए वास इतना ही कल थिरनी लेंगे ओम नमाशिवाई